इस दुनिया में और आपके लाइफ में सबसे ताकतवर चीज क्या होता है आपको पता है नहीं पता है तो जान लिजिए आपकी क्या होता है हमारे लाइफ में सबसे ज़्यादा ताकतवर चीज क्या है अपना माइंड सबसे ज़्यादा ताकतवर चीज है आप सोच भी नहीं सकते हो तो आप उस हड़ एक पॉब्लों का सॉलूशन अपने माइंड से निकाल सकते हो नमस्कार दोस्त मैं रुपेश सर्वा मोटिवेशनल स्विकर लाइफ अब जो मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट आता है कि अपने माइंड का जो पावर होता है जो सकती होता है उसको क चीजों को समझ के अगर आप चाहते हो अपने माइंड का पावर यूज करना और सही तरीके से अमेशा आपको positive रहना है अमेशा तो कोई रह नहीं सकता है लेकिन रहने की कोशिस जरूर कर सकते हो क्योंकि अगर 24 गंटा में 24 गंटा negative रहने लगोगे तब तो problem हो जाएगा न दोस्त तो positive thinking बहुत ही जरूरी है क्योंकि जब तक आप positive नहीं सोचोगे तब तक कोई भी काम positive नहीं हो सकता और positive उसका result नहीं आ सकता और जब तक आपका positive thought नहीं होगा तब तक किसी भी काम में आपको positive पाँगे अगर एक- evangelyर कि अगर सही तरीके से आपको उसका feedback नहीं मिल पा रहा है, अगर आपका thought positive नहीं है, तो आप उस काम को छोड़के भग जाओगे, 100% confirm है दोस्ते, तो दो चीजों पर आपको ध्यान रखाना है, सबसे पहले number में positive thinking, दूसरे number में positive thought, उसके बाद आप अपने mind को जैसे use करना चाह जाते हो, वैसा आपको feedback मिल सकता है, अकसर हम किसी काम को start करते हैं, या किसी काम को start करने वाले होते हैं, तो हमेशा ऐसा problem हम लोगे सामने create हो जाता है, कि काम करते जाते हैं, और कभी-कभी पूरा-कपूरा blank हो जाता है, कुछ भी समझ में नहीं आता है, कि मुझे अब आग जाता नहीं दिखता है, कि आगे कैसे बढ़ा जाएं, तो सबसे ज़्यादा most important role play करता है आपका mind, जो आपके लिए इदम रामबान का काम करेगा, अगर आप उसको सही तरीके से use करना जानते हो, और सही तरीके से use में लेना जानते हो, तो आपको हर एक problem का solution यहीं से निकल आजाएगा, बस कुछ ज़्यादा नहीं करना है, बस आपको अपने mind को कुछ time तक बार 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 बताते रहना है, कि चाहे चो भी हो जाए, बस इस काम को करना है, चाहे जितना problem आजाए, चाहे जितना दुख हो जाए, जाहे मैं जितना भी दुखी हो जाओ, फिर भी मैं बस इतना ही करना है, दोस्त, दुनिया आपको कितना भी गलत बोल दे, आपको कुछ भी करके रहे जाए कि इस काम को करना है, बस यही अपने दिमाग में रखना है, 표 flavors, positively, क्योंकि दुनिया का क्या काम है, दुनिया तो कल भी बोलता था, आज भी बोलता है और आगे भी बोलता रहेगा क्योंकि लोगों का नजडिया बदल जाता है आपके work के recording आपके success के recording जैसे जैसे आप develop करते जाओगे जैसे जैसे success करते जाओगे वैसे वैसे लोगों का नजडिया बदलते जाता है कि मैं जानता था वैसा कर लेगा वैसा कर लेगा लेकिन दोस्त इस टार्टिंग में एक चीज हमें सायाद रखना आपके साथ कोई भी नहीं रहता है सबसे ज्यादा साथ खुद का होना जरूरी होता है इसलिए दोस्त अपने आपको पोजेटिव रखो जब आप अपने आपको पोजेटिव रखोगे तभी जाके आपका माइंड पोजेटिव रहेगा और माइंड जब पोजेटिव रहेगा तभी जाके आप पोजेटिव सोचोगे और तभी जाके आपके दिमान में पोजेटिव ठोट आएगा और किसी भी काम के रिकार्डिंग किसी भी पॉब्लम के रिकार्डि लेना है उसको समाल लेना है कि क्या करना है और क्या नहीं करना बस इसी सब चीजों को क्लियर कर लेना है उसके बात जैसा आप rezult चाहते हो है वैसा आप़ पीड़गा और सहीं दोस्त इस दुनिया में सबसे जादा चलने वाला कुछ चीज़ तो अपना gruppi होता और दुनिया का सबसे फास्ट चीज है जो भी इसमें डालोगे फटा-फट से यह उपजार्व करेगा फटा-फट सिखेगा और हर चीज का फिडबेक फटा-फट देता है तो दोस्त अगर आप अपने माइंड को सही तरीके से यूज करना जानते हो और नहीं भी जानते हो त जैसा आप रिजल्ट पाना चाहते हो वैसा पालो आज के लिए बस इतना है कल फिर विलूंगा एक नए कॉंटेंट एक नए टॉपिक के साथ थैंक